जेर्ज टेलर्विंग का बिजनस कैसे शिरू करें? लागत मुनाफ़ा और बाजार की डिमांड आदी जाने बर्तमान में बदलते वक्त के साथ लोगों की जरूरतें भी परिवर्तित हो रही हैं एक समय हुआ करता था जब कपड़े सिलने वाले टेलर की डिमांड बहुत अधिक होती थी परन्तु और योगी करण के पश्चात मशीनों के द्वारा सिले गए कपड़े मारकेट में अपनी जगा बनाने में सफल हुए परन्तु अभी भी कुछ ऐसे लोग हैं जो टेलर के द्वारा सिले गए कपड़ों को पहनना ही जादा पसंद करते हैं क्योंकि उनको पहले से तयार रेडिमेट कपड़ों की फिटिंग अच्छी तरीके से नहीं आ पाती है भारती समाच में 40 साल से 60 साल आयू का वर्गल लगभग टेलर से सिलाई हुए कपड़े का इस्तमाल करता है इन कपड़ों की लंबे समय तक चलने की प्रवरिती तथा एक ट्रेडिशनल थार्ट प्रोसेस अभी भी इस व्यवसाई को जिन्दा रखने में सफल है चुली जानते हैं ट्रेंस टेलरिंग का बिजनस आप के से शुरू करें टेलरिंग व्यवसाई के लिए आवश्यक स्किल मुखित है इस व्यवसाई को करने के लिए आपके पास एक स्किल होना निवारे है जो की है सिलाई इस स्किल की सायता से आप पुरुष महिलाएं और बच्चों के कपड़े आसानी से सिल सकते हैं यदि आपके पास इस तरह का स्किल नहीं है तो आप किसी दूसरे टेलर की सायता से सीख लें और या फिर भारत सरकार की द्वारा कई सलस्थाएं संचालित की जा रही हैं जो कि इस तरीके के स्किल को लोगों तक पहुँचाती हैं इसके अलावा आपको सिलाई करने वाली मशीन और दूसरी सामगरी की जरूरत पड़ेगी जैसे कि धागा मशीन में इस्तेमाल होने वाला तेल तथा मशीन को रखने के लिए काम में आने वाला टेबल इत्यादी इसके बाद आप अपनी घर से भी अपना काम शुरू कर सकते हैं यदि आप अपनी मार्केटिंग पर फोकस करना चाहते हैं तो आपको अपने कपड़े सिलने की दुकान को शहर में किसी भीड़भार वाले स्थान पर लगाना होगा जिस वज़ा से आप अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच बना पाएं और साथ ही लोगों को उचित केमत में बेहतरीन सेवा प्रदान कर उनका विश्वास चीत पाएं इस तरीके से बनाएं अपना बिजनस प्लार टेलर सिलाई इंडस्ट्री में बहुत सेक्टर शामिल किये जाते हैं इनवेस्टमेंट और मुनाफा आपका निवेश मुक्षयता आपकी दवारा चुनेगाइ व्यवसाय की साइज पर निर्भर करता है साथी जो स्थान पर आप अपना व्यवसाई शरू करना चाहते हैं बहाँ की लोकैशन भी इसमें महत्वपूर्ञ योगदान देती है जिस वज़ा से आपकी यहां आने वाला कच्चा माल पहुंचने में लगने वाला समय और खर्च अधिक होगा। जिस वज़ा करने के लिए आने वाली कुल लागत सिलाई मशीन 30,000 रुपए से 40,000 रुपए, दुकान की कीमत 20,000 रुपए प्रती महीना अन्य खर्चे 10,000 रुपए। इस तर पर इस व्यवसाय को शुरू करने के लिए आपको 5 लाग रुपए के निवेश्ट के अवशकता होगी। साधारन जगा पर दुकान लगाने पर भी एक महीने से आने वाली कुल सिलाई की ड्रेस लगबग 100-120 रुपए से अधिक। आपका मुनाफ़ा लगबग 80-90,000 रुपए प्रती महीना। कैसे चुने अपनी शौप का नाम। आपको अपनी दुकान का एक नाम चुनना होगा यदि आप इस व्यवसाय को बड़िसतर पर ले जाना चाहते हैं तो। हमेशा इन छोटी-छोटी बातों को ध्यान रखें और एक दिल्चस्प तथा लोगों को आसानी से याद होने वाला नाम रखें। साथी आप इंटरनेट की साहता से ऑनलाइन डिलिवरी भी ले सकते हैं। असानी से याद होने वाला साधारन नाम इंटरनेट की सायता से ग्राकों को आप तक पहुँचने में मदद करेगा। बचाने के लिए पार्ट टाइम तरीके से लोगों को हायर कर सकते हैं। जिससे कि आपके यहां काम कर रहे करमचारियों के बीच एक अच्छा संदेश जाएगा। इस पॉलिसी की सायता से वह लोग अच्छे तरीके से समझ पाएंगे कि उन्हें ग्राकों के साथ किस तरह से विवार करना है। आपने खुद ने भी यह बात महसूस की होगी कि जब आप किसी शौप पर जाते हैं तो वहां पर काम कर रहे व्यक्ति आपसे बुरा वेभार करते हैं तो आप अगली बार उसकी बजाए दूसरी शौप पर जाना पसंद करते हैं चाहे वहां पर आपको अच्छा माल मिले इस तरीके से करें अपनी शौप की मार्केटिंग वर्तमान में किसी विवेवसायक को सफल बनाने के लिए मार्केटिंग की अविशकता बहुत बड़े सर पर करनी होती है क्योंकि इतनी अधिक जनसक्या होने की वज़ा से भारत में हर विवेवसायक में अपना एक अलग और इसके लिए आपको पैसे खर्च करने के लिए भी जरूरत नहीं पड़ती यदि आप अपने यहां आए किसी ग्रहक को उसकी डिमांज की साफ से कपड़े सिल कर देते हैं और उसकी रेंज में ही उससे पैसा वसूल करते हैं तो वो खुद ही अपनी दोस्तों या दूसर बना कर मार्केटिंग कर सकते हैं साथी वहां पर आप एक सुरक्षित पेमेंट गेटवे उपलब करवा कर ओडर भी ले सकते हैं आप वरतमान में कई लोग पर टेलर शॉप के द्वारा अपनाय जा रहे तरीकों को भी फॉलो कर सकते हैं जिसमें वो अपने यहां आने वाल ग्रहा को अपनी तरफ से पहले से छपाया हुआ ग्रीटिंग कार्ड गिफ्ट के रूप में देते हैं साथी कपडों के पैकिंग को डिजाइनर तरीके से किया जाता है और उसको पैक करने के लिए इस्तेमाल में ली गई रैपिंग बहुत ही खुबसूरत लगाई जाती है ओकी क्रेडिट बिजनेस ओकी है